अब भूत पूरवा विकासकारे हुए हैं और उन विकासकारियों के एक पुस्ति का पुस्ति का जो प्रदशित करती है इन विकासकारियों को उसका विमोचन होना है मानिया मुख्यमंत्री जी और तमाम अथितियों के घरकमलों से तो आप सब लोग साक्षी बन रहे हैं इस हो रही है यह पुस्टिका का विमोचन और यह पुस्टिका आप तक पहुचेगी अभूप पुरव विकास के कार्या और उनी में एक आपने देखा डेस्टिनेशन उत्राखन ग्लोबाल इंवस्टर समीट का सफलता पुरवक संचालन माने मुख्यमंत्री जी क्या गवाई मे जोरदार तालियां बजती रहें बहुत जोरदार तालियां करतल धुनियों से आप स्वागत करें इस विकास पुस्टिका का ये विकास पुस्टिका अब आपके हातों में होंगी लगातार विकास की और अगर सर हमारा उत्राखन और उत्राखन का नित्रुता युवा पुष्थी का आपके हाथों में होगी बहुत बहुत धन्यवाद और मैं निविदन करूँगा हमारे सभी आथितियों से जो मंच पे थे मानने विदायक और मानने कैबिनेट बंतियों से कि आप अपना स्थान लें और बस सीदे मंच परामधित कर रहा हूं ख्वाइशों से नहीं गिरते हैं फूल जोली में कर्म की साथ को हिलाना होगा और कुछ नहीं होगा अंधेरे को कोशने से कुछ नहीं होगा अपने हिस्से का दीप खुद ही जलाना होगा तो ऐसा ही अपने हिस्से का दीप जला रहे हैं मानने मु मुख्यमंत्री जी मैं आमतित कर रहा हूं माने मुख्यमंत्री जी को एक बार जोड़दार तालियां मंच पर और माइक पर माने निया मुख्यमंत्री उत्राकर सरकार पुषकर सिंग धामी जी विकास पुस्तिका के आज इस विमोचन समारों में हमारे राज्यमंत्री मंदल के मेरे सयोगी आधनी सत्पाल महराज जी आधनी प्रेम चन्नगरवाल जी आधनी गने जोशी जी मनी विधायक आधनी मुन्ना सिंग चौहान जी आधनी खजान दास जी आधनी सभीता कपूर जी आदनी सहरीता आरिया जी, भाई सुरेश कडिया जी, सिधार्थ अगरवाल जी, महानगर अध्यत्थ भारती जनता पार्टी, सिरी सुनी लुन्याल गामा जी, हमारे निवर्तमान मेयर दहरादून, मदू भड़ जी, उपाध्यक्ष, संस्कृति विवाद, हमारे सच्चिव, सिरी मिनाक्ची सुन्दरम जी, सिरी सैलेश भगोली जी, और महानिदेशक सूसना, सिरी बंचीदर तिवारी जी, आरणी विश्वास टाबर जी, आरणी अनिल गोल जी, आरणी सुनी पुनीत मित्तल जी, एवं आयवे हमारे सभी अतितिगन, सभी अधिकारी गन, सभी महनवाव, हमारे सभी मीडिया से, सभी हमारे बरिष्ट मीडिया साथी, उपस्तित भाईयों, बहनों और इस पूरे परिशर के अंदर, जो अभी दो दिन का डेस्टिनेशन उत्राखंड, गलोबल इंवस्टर सम्मीट, जो यहाँ पर संपन हुई है, उसमें अपना योगदान देने वाले, सभी हमारे अधिकारी गन, सभी हमारे करमचारी गन, मैं आज इस अउसर पर ससकते तो तो सम्मर्द उत्राखंड के विमोचन उसर पर मैं सभी विभाग के अधिकारियों को, करमचारीयों को बहुत सुपकामनाई देता हूं, बहुत बधाई देता हूं कि इस पुस्तिका का यहाँ पर आज विमोचन हुआ है, और निश्चित रूप से, इसके माद्यम से सरकार की जो जन कल्यानकारी नीतियां है, उन जन कल्यानकारी नीतियों को जन जन तक ले जायए जाएगा, उनका परचार पसार किया जायएगा, निस्षित रूप से जो सरकार की वाते हैं वो जन जन तक पहुँचेंगी और आसा है कि विभाग के इस प्रकार के प्रियासों से जो हमारी सरकार की युद्णाएं हैं लाभार्थियों के कल्यान की युद्णाओं की उनको जानकारी मिलेगी जो इसका लाव लेने वाले हैं उसका और बहतर कैसे लाव ले सकते हैं इस पुस्तिका के माध्यम से उनको इस दिशा में भी कहीं न कहीं साहता प्राप्त होगी इस के साथ ही इस ग्लोबल इन्वेस्टर सम्मीट के आयज़न को सफल बनाने वाले सभी अधिकारियों को सभी कार्मिकों को तथा सम्मीट में विशाल संक्या में पधारे में सभी लोगों का भी हर्दय से अभार व्यक्त करता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि यह सम्मीट जब हमने प्रारंब किया था तो उस समय काफी चुनौतियां हमारे सामने थी काफी कठिन परिस्तितियां थी लेकिन पहली बार आपने देखा होगा दुनिया भर के देशों से तीस से अधिक तो राज्यों के एमबेस्टर उन्होंने यहां भाग लिया अने को बड़े उद्ध्योक सम्मू के देश के सभी उद्ध्योक सम्मू के लोगों ने इसमें प्रतिभाग किया और उन सब को लाने में उन सब के ठीक प्रकार से आने जाने का नियोजन करने में बहुत प्रकार की द्योस्ताओं को ठीक प्रकार से संचा में धन्यवाद करता हूं मैं आज के इस अफसर पर मीडिया के भी सभी मित्रों का धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने इस कारिक्रम को सफल बनाने में योगदान दिया क्योंकि हम सब जानते हैं मीडिया वो महत्तपून कड़ी है जो सरकार और जनता को जोडती है कहीं में यह सरकार के कामों को जन जन तक पहुंचाने का काम, मीडिया के माध्यम से होता है। जितनी भी जनकलगाणकारी योजनाय हैं, कारिक्रम हैं, और जो हम काम करते हैं, जनहित के मुद्दे, और उनकी समस्याएं, उनका ध्यान को आकरसित करने का काम, समस्याओं को समाधान के उल ले जाने का काम, मीडिया के माध्यम से होता है, और हमारे मीडिया के बंदू, अप बहुत उनका स्वयोग भी कर रहे हैं मैं उन सब का धन्यबाद करता हूँ और बहुत सारे लोगों को मैं जब मैं विध्यारती जीवन में था तब से बहुत सारे लोगों से मेरा बेक्तिगत परिचय भी है मित्रता भी है फिर एक काल खंडशन 2000 के बाद जब राज्य बना तो सबके साथ बेढ़ते बेढ़ते सबके साथ बहुत निकटा से काम किया है और उस नाते जहां हम उम्म्र लोग मित्र के नाते भाई के नाते अपने सुझाओ देते हैं कुछ हमारे बरिष्ट हैं जो समय समय पर нап अपने ऐसे शुजाओ जो वास्तों में हमको अमलमल आने चा और पिछले दिनों सिल्क्यारा की जो टनल में हमारे मजदूर भाई फस गए थे आप सब जानते हैं उस समय प्रदेश के लेवी एक बड़ी चुनौती हो गई थी और देश के सामने भी बड़ी चुनौती थी उस समय भी हमारे मीडिया के बन्नों ने जिस प्रकार से अपना एक सकारात्मक रूप से उस पूरे घटना करम को लोगों के बीच में ले जाने का काम किया उससे जहां लगातार जो इस रेस्क्यू अभियान को चलाने वाले लोग थे जो ऑपरेट कर रहे थे उन्होंने भी उनके अंदर भी सकारात्मक चीजह लगातार आती रही और अप जो बहार थे उनके परिजनों तक भी लगातार एक बात जाती रही जिस प्रकार से मेडिया लिखता रहा कि कहीं ने कहीं वो जल्दी ही जो है बहार आएंगे उनके अरदर शकारात्मक का बनी रही उसके कारण से 17 दिन अंदर रहने के बाद भी 17 दिन अंदर रहने के बाद वो जिस प्रकार से बाहर आये बहुत सारे लोग बिलकुल आश्चरे चकी थे कि 17 दिनों में बहार आते समय उनके चहरे पर किसी प्रकार की पीडा होगी किसी प्रकार का कोई अससता होगी लोगों ने देखा कि वो बिलकुल स्वास्ट और हसते हुए बहार निकले उसमें आप सब की भी बहुत बड़ी भूमिका है मैं आप सब का धन्यवाद करना चाहता हूँ और इसकी चर्चा मेंने पिछले दिनों में जब दिल्ली गया था तो दिल्ली में भी मैं वहां लोगों के साथ बैठा मीडिया के लोगों के बीच में बैठा तो मैंने बताया मैंने का देखे हमारे उत्राखंड के मीडिया के लोगों ने किस प्रकार से एक सकारात्मक रूप से लोगों के सामने अपनी बात पहुचाई पूरे देश दुनिया के सामने क्योंकि अन्यता वो इतना सेंस्टिम मुद्धा था कि थोड़ा सावी अगर कहीं पर भी अगर हम उपर नीचे करते तो हो सकता है कि पुरा रेस्क्यों भ्यान और उससे जुड़ी हुई सकारात्मक्ता थोड़ा साउस में अगर कमी आती तो आ पहले हमने इन्वेस्टर सम्मिट यहां आउजित की उसमें हमको हमारे आरणी प्रधान मंत्री जी का गरह मंत्री जी ने जिस प्रकार से डेस्टिनेशन उत्राखंड एक नए उत्राखंड के निर्मान की सुरुवात है और मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि हम इसकी शुरुवात को आप सब के सायोग से आप सब के सुजहाओं से इस کو निस्चित रूप से जहाँ इसका इसकी मंजिल है इसको मंजिल तक पहुँचाने का काम करेंगे क्योंकि हमने कल समापन औसर पर मैंने कहा था यहां से कि यहांस समापन नहीं हो रहा है बलकि कुछ चीजों की शुरुवात हो रही है और इसका हमने प्रयास शुरू किया है और प्रयास अच्छा हुआ जहां हमने धाई लाग करोड़ रुपे का लक्ष रखा था तो मुझे कुछ मेरे बहुत सुप्चिंतों को ने मुझे कहा कि आपने बहुत बड़ा लक्ष रख दिया आप के मुझे कोई बात निकलती है तो लोग विश्वास करते हैं कि आप जो कहते हैं उतना करते हैं इसलिए आपने ज्यादा लक्ष रख दिया आप कहीं ऐसा नहीं हो कि पहली बार आपके मुझे निकली हुई बात गलत तो नहीं हो जाएगी मैं भी थोड़ा सा हलका सा में असज हुआ लेकिन मुझे भरोसा था कि हमारी पूरी टीम और इस समय जो वातावन बन रहा है पूरी दुनिया के अंदर एक वातावन बनाया है हमारी प्रधान मंत्री जी के नितुक्तू के कारण से जी ट्वेंटी की सपलता के कारण से कि जो शक्ति है वो बड़ी है लोगों का आस्ता विश्वास भारत बढ़ा है मैंने का अब तो चूकी मैंने कह दिया है और यह नियोजन करने के बाद कहा है अंततर जब हम आगे बढ़ने लगे तो जगा-जगा से लोगों ने हमारा प्रोश्वां किया अपने निवेसों क कि हमारे अन्य सहरों चन्नाई से लेकर एहमदाबाद, बेंगलोर, मुंबई, दिल्ली, अनेको इस्तानों पर यह हमारे उत्राखंड के अंदर जो हमारी existing industry है, उनके लोगों ने भी आगे बढ़ चड़कर रिसमें भाग लिया और हम साड़े तीनलाक करोड से भी ज्यादा के MOEU अभी तक कर चुके हैं और बहुत सारे MOEU हमारे अभी प्रस्ताओं के रूप में हमारे सामने हैं, अब हमको देखना है कि राज्ये के अंदर जो अधिक से अधिक रोजगारों का सरजन करेंगे, हमारे यहां के नौजवान भाईयों को, युवाओं को, अपने घर के अ जो हमारे स्किल्ड है, नौन स्किल्ड है, उन सभी को रोजगार से जोड़ने का काम करेंगे, उनको हमने प्रात्मिक्ता देने का ऐसा विचार किया है, और उस पर जल्दी हम समिक्षा करेंगे, मॉनिटरिंग करेंगे, और यह कहीं न कहीं, पुत्राघंड की जो अनंत पहावनाओं को तलासने की एक नई सुरुवात हुई है, और इसमें हमारे प्रधान मंत्री जी का, मैं आप से कहना चाहता हूं कि हमारे प्रधान मंत्री जी का बहुत बड़ा योगदान रहा है, क्योंकि उनी की प्रेणा से यह हम सम्मिट कराने में सफल रहे, जब मैंने स होता था, तो बहुत सारे लोग मुझे कहते थे कि अरे, अभी कैसे सम्मिट हो जाएगी, अभी आपके राज्य में कैसे इस प्रकार का एकदम से इंडस्टी फ्रेंडी महौल बनेगा, तो कहीं ने कहीं, प्रधान मंत्री जी ने हम पर भरसा जताया, और उत्राखंड में न अगर्म साथ, हमारे प्रधान मंत्री जी ने जो विश्वास के साथ कहा है, कि उत्राखंड एक ऐसाथन है, जहां बिकास और दैवी सक्ती साथ साथ में हमारी सरकार, इस से भी हमारी सरकार में इसको पर्फॉर्मेंट से जोड़ा है, और हम इसको निरंतरता साभे आगे कि देश को हम देश का हम राज्य को अगरणी राज्य बनाएंगे देश के अगरणी राज्यों में उत्राखन नमारा होगा उसके लिए हम सभी को मिलकर प्रियास करना है और हमारे प्रधानमंत्री जी की प्रेणा से उनके मारदसन में इसके लिए हम लगातार प्रियास भी कर पहली बार हुए हैं, उसमें मैं कह सकता हूँ कि हमने चुकि आज विकास पुस्तिका जहां बिमोचीत हो रही है, उस अफसर पर मैं कह सकता हूँ कि राज्ये के अंदर बहुत सारे ऐसे काम हैं, जिनके लिए पहली बार इनिसिटिव लिया गया है, चाहे वो सबसे कठोर नकल बिरोधी कानून मनाया हो, या भरती घोटालों पर करने वाले उपर कड़ी कारवाई की गई हो, धर्मांतरन रोकने के लिए सबसे कठोर कानून देश का हमने बनाया है, लेंड जिहाद, लब जिहाद, कि खिलाब भी हमने सक्त कारवाई की है, समान नागरी सहिता भी, जल् को उसका भी जो है, जो ड्राप्ट है, वो मिलने वाला है, उस पर भी हम जल्दी ही कारवाई आगे कड़ेंगे, टेश बरसों में पहली बार हमने तीस प्रतिसेत का जो शेती जारक्षण है, उसका भी हमने विद्यक लाकर प्रावधान कर दिया, बरस्टाचार पर भी हमने 23 सालों में, पहली बार, आज चाहे छोटा हो, बड़ा हो, जो भी इस मामले में सल्निफ पाया गया है, उस पर कारवाई भी हमने प्रारंब किये हैं, इसके साथ ही, राजस्य पुलिस की जगह, रेगुलर पुलिस तैनात करने की कारवाई भी हमने की है, आप देख रहे हैं इस प्रकार का जो आजन है, यह भी नए स्वरूप में, हमने करने का प्रियास किया है, यह जो भी प्रियास किया है, हमने जो भी मेहनत किया है, वो आपके सामने है, और हमारा संकल्प है, हम इस प्रकार के कारिये, एक दिन भी, एक मिनट भी, रुके विना, ठके विना, जीने कई उपलब्दियां हासिल की हैं लेकिन अभी हमारे समथ बहुत सारी चुनोतियां हैं जिन पर हमको काम करना है जिनका सफलता पुर्भक सामना करते हुए देव भूमी को देश का स्रेज राज्य बनाना है हमें अपनी जो चुनोतियां उन चुनोतियों का हमें पता है और लेकिन हमें अपनी जो ताकत है जो देव भूमी की चाहिए देव भूमी का जो सामर्थ है उस नभी हमें भरोसा है और उस भरोसे के कारण से हम आगे बढ़ेंगे पलायन, सिक्ष्या, स्वास्थ, छेतरों में सुधार प्था, राज्य के दुरगम और सुमान छेतरों में संतुलित रूप से विकास पहुचाना यह भी हमारी प्राटनिक्ता होगी हमारे यहां के महनती जो हमारी मातर सकती है जो आज कई चेत्रों में काम कर रही है लगभती दीदी बनाने का जो काम हमने प्राइव देकिया उसको इसी मंच से आधरी परदान मंतुरी जी ने भी उस कि सरहना की है हमारे हमको कहीं ने कहीं परोशान दिया है इस प्रकार से राज्य काम कर रहा है उसी का शुरूप जो हाउस अभ हिमालया जो आजनी प्रधानमंत्रीजी ने यहां देश की जनता के सामने रखा है उनके हातों से उसका इनोगरशन हुआ है निश्चित रूप से उससे हमारे यहां के उत्पादों को हमारी मात्र सकती को बिपलन के लिए बड़ा बजार मिलने वाला है य्वा सक्ति हमारी आगे बढ़ रही है प्राकृतिक स्वंदर है निश्चित रूप से हम इन सब का सदुपयोग करते हुए आगे बढ़ेंगे भाईयों बहने हमने साहस के साथ चुनोतियों को शिवकार करते हुए देव भूमी को देश का अग्रणी राज्य बनाने का संकल्प लिया है और मुझे पुरा विश्वास है कि आप सब के सहयोग से हमारा इस संकल्प अवस्चे पुरा होगा अन्त में एक बार फिर से अपने सभी मंत्री मंदल के अजनी मंत्री को आपने आधनी विधाय ग्रणों का साथ अंन्य पिधायको आंगों और शेश रूप से जिन्होंने इस सम्मीट में अपना योगदान दिया हमारे सभी सरकारी जितने भी हमारे विभाग हैं उन विभाग के अधिकारियों का करमचारियों का जिन्होंने रात दिन काम किया है उन सब का मैं जिल से घरदय से बहुत धन्यवाद करता हूं और इस अवसर पर एक प्रिंटेड बुक की जगाव इबुक के रूप में भेजनी होगी तो उसको भी हमें अत्यधिक रूप से अपने कारेक्रमों में समलिप करना होगा जिससे की कहीं न कहीं संसादनों की भी बचत होगी और आसानी से सरकार की जो नीतिया हैं वो जनता तक पहुंच जाएंगी अपने मितरों का भाइयों का आए हुए च्हायकार बंदुओं को मैं नजवात करता हूँ कि उन्होंने हमारे आवंतन को सुविकार किया हुआ और सारे के सारे यहां आ्प इतनी बड़ी संक्या में पहूंचें और अंत में अपनी बात दो पंक्या कहकर समाप चरता हूं कि मुट्टी में कुछ सपने लेकर मुट्टी में कुछ सपने लेकर भरकर जेवों में आसा हैं, दिल में है अर्मान यहीं, कुछ कर जाएं कुछ कर जाएं बहुत बहुत धन्यवाद